शुल्तानपुर जिले का एक बच्चा जो इस्पाइनल मुस्कुलर एट्रोपी नामा गंभीर बीमारी यानी ये से में टाइप वन जैसे गंभीर बीमारी से पीडित है जिसकी एक इंजेक्शन की कीमत 16 करोर रुपए है ये बीमारी बहुत ही गंभीर बीमारी होती है और शुमिज सिंगे फैमिली में एक खुशाली की लहर आ सकती है आपके छोटी सी मदद से जेहां अगर आप मदद नहीं कर सकते हैं तो आप इस वीडियो को कांटीनिव शेर करिए ये भी एक मदद है जेहां क्राउड फंडिंग खुद कहती है कि आप वीडियो को अगर आप नहीं कर सकते हैं तो आप जो है इस कंटेंट को किशी वी जो भी बिमार बच्चा है जो भी कंटेंट आप देख रहे हैं इम्पेक्ट गुरी मिलाप या कोई भी क्राउड फंडिंग पर आप डूनेशन नहीं कर सकते हैं डोनेशन करने के लिए इसben Gil नही थे तो आप उसक मिलने की शम्मावना लगातार बनी रहती है कि इस पाइनल मुस्कलर बिमारी क्या है आए इसको विश्टार जोट से जनने की कोशिश करते हैं या मसल्स को खराब करने वाली एक रेर बिमारी है और सीवियर हो जाने पर बच्चों को दो साल होने से पहले ही मार देती है लेकिन इसका खर्चा इसका ट्रीटमेंट का खर्चा हो सुड़ाने वाला है इस तेरापी का खर्चा लगबग 2.5 मिलियन डॉलर एनी 16 करोड रुपए के लगबग है बता दें कि स्पाइनल मुस्कलर अट्रापी स्पाइनल काड की मोटर नर्फ सेल्स को परभावित करती है जिससे शरीर की सक्ती खत्म हो जाती है दीरे दीरे वे चलने बात करने खाना खाने यहाँ तक की सास लेने को भी मोहताज हो जाते हैं और यह बीमारी काफी बहुती गंभीर बीमारी होती है और इसका जो भी इंजक्शन लगाया जाता है इंजक्शन लगाने के महच कुछ दिनों बाद ही बीमारी आटोमेटिक बोडी से रीमूब हो जाती है और इस खतरनाक बीमारी से एक बच्चे को बचाया जा सकता है शे रहिं हिसा सिलतानपुर्वी सिल्disciplinary का एक बच्छा जो इस पाइनल मुश्कुलर इड्रोपी नामक गंभिर बिमारी से फीडिध हो चुका है जिसके फिता जी का नाम स्मीच सिंग मिच्छे का नाम अनमय जो इस समय अनमेशिंग बहुत ही गंभीर बिमारी से फीडित हैं जिने इलाज के लिए कम से कम 16 करोड रुपए चाहिए होगा और जो उनको इंजेक्शन लगाया जायागा इस बिमारी के लिए उसकी कीमत 16 करोड रुपए है और वो इंजेक्शन हिंडिया में अपलब नहीं है उस इंजेक्शन को यूए से ऐनी अमेरिका से मंगवाना होगा जो कि एक मिडिल क्लास फैमिली के पास 16 करोड रुपए में होना बहुत ही डिफकल्ट बहुत ही डिफकल्ट होता है तो यह हर कोई गठा नहीं कर सकता है तो अनमेशिंग के पिता एंड फैमिली वालों ने पियमों से मदद की गुहर लगाई है जो कि अभी तक मदद की कोई भी गुंजाई सियम एंड पियम की तरफ से नहीं मिला है और इनका जो है इनहोंने अपना कंटेंट इमपेक्ट गुरू के पास क्राउड फंडिंग के जरिए अपना कंटेंट बनाया हुआ है और महस इम बनाया हुए लगबग अभी 25 डेश हुआ है और इतनी दिनों में कम से कम इन्हों ने 30 लाख रुपए फंडराइज किये हैं तो इतनी दिनों में इतने पैसे मतलब बहुत कम ही पैसे अभी तक इन्हों ने एकठा कर पाया है क्राउड फंडिंग के जरिये तो मैं सभी दर्सकों से सभी भाईयों से सभी मात और सभी बेनों से अफिल करना चाहूंगा कि आपके पास जितनी भी जितना भी आप मदद कर सकते हो उतना मदद करने के लिए आगे आएं और एक बच्चे को सेफ करें एंड सुमिच सिंग की फैमिली को एक खुशाल जिन्दगी देने की कोशिश करें जब तीन महीने गा था तब ही उसके जो है सारीरिक ग्रोथ करना बंद कर हो गया था जिसके करण गाओं और ग्रामोसियों ने उन्हें सुचित करना सुरू किया कि आपके बच्चा जो है ठीक शे ग्रोथ नहीं कर पा रहा है और उन्होंने फिर लोकल हस्पिटल में इदर उदर दिखाया तो वो लोग इस बिमारी का पता नहीं लगा पाए कि आनुक्ट्र काफी शौन प्रक्षिशन पर पहुंचें उन्होंने लहीं धेखा कि इस बच्चे को इस्पाइन ?, मुश्कलरगी नामक घम्बीर विमारी से फीडीट है उन्हेंने फैमिली को एडवाइस किया कि इस बच्चे को ट्रीटमेंट के लिए 16 करोड रुपए का एक इंजेक्शन इसको लगना है तब ये बच्चा ठीक हो सकता है और उन्हें एडवाइस किया कि इस इंजेक्शन की कीमत करीब करीब 16 करोड से भी अधिक एमाउंट इसमें आपको लग सकता है तो सुमिच सिंग के फैमिली वाले का इतना पैसे करना बहुत ही मुश्किल बात है इतना पैसा हर कोई इक अठा नहीं कर पाता है तो क्राउड के फंडिंग के जरिए एंड जो भी भाई जो भी वैंसिस्टर इस वीडियो को देख रही है उन्हें जो है इनका सुमिच से इनका क्राउड फंडिंग का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है तो आप वहां जाकर आप जो है डोनेट कर सकते हैं आपके पास जितना भी एमाउंट है उतना आप डोनेट कर सकते हैं एंड इंपेक्ट गुरू जहां पर इनका कंटेंट बना हुआ है आप वहां से ऒ्जाकर डारेक्टली आप इनको है डोनेट कर सकते हैं इंस और इंपक्ट गुरू का भी लिंक दिकवर करना इस बीमारी को बहुत ही मुश्किल होता है तो आए हम सब लोग इंसानियत के नाते इस बच्चे को कुछ ना को डोनेशन करने की कोशिश करते हैं और इस बच्चे को सेव करते हैं जिहां यह बिमारी करीब-करीब करोड़ों करोडों लोगों में से किसी एकाद क एक आद जो है एक आद बच्चे जो है इस बीमारी की चपेट में आते हैं तो आपको समय अपना बरबाद ना करते हुए एंड समय रहते ही इस बच्चे को सेव किया जा सकता है तो आप बिल्कुल ही देरी नहें आपको इनका एकाउंट नंबर आएफसी कोड वगारा एकाउंट डिटेल सारा कुछ इसक्रीन के आपको आलेडी दिखाई दे रहा है तो आप जो है जल से जल इन्हें जो है डोनेश्ट डोनेशन करने की कोशिस कर